आज भारत बंद बुराया गया है जिसको कई उनिवर्स्टीज और चात्र संगत्रनों का समर्थन भी मिल रहा है। चात्रों को अपनी आवाज उठाने का एक बड़ा मौका मिल रहा है। चात्रों को रोका जाए और ऐसा ही कुछ द्रिश्य मालदा में भी दिखाई दे रहा है। सकता है, ATM में क्याश की किल्लत हो सकती है और फ्लाइट अगर आपकी है तो आप अत्रिक समय लेकर चलिए क्या आप राफ्ते में फच सकते हैं। सकते हैं। सकते हैं। उत्तर चौबिस परगना, बिननापोर, बीर भूम, इन सभी जगों पर बंद का व्यापक असर। और साथ ही आपको ये बता दे कि 10 ऐसे ट्रेड यूनियन हैं जिनोंने ये बंद बुलाया है और बंद का व्यापक असर सबसे जादा पश्चिम बंगाल के कई लाकों में देखा जा रहा है। सरकार की नीतियों के विरोध में आज ये भारत बंद का एलान जिसमें प्राइविट बैंक से लेकर सरकारी बैंक की सेवाओं पर इसका असर देखा जाएगा। वहीं आपको ये भी बता दे कि कई एटियम्स में कैश की किल्लत हो सकती है, कई जगों पर ट्राफिक जैम की सिती हो सकती है। का समर्थन किया है, और मुद्दे लेकिन उनके अलग है, जेन्यू का मुद्दा है, NCR, NRC, NPR और CA के मुद्दे पर उन लोगों ने आज बंद को समर्थन दिया है, और राजेंदर नगार रेलवेट टर्मिनल पर हम यहां मौझूद है, और यहां पर छिटपुट संख्या में जो प्रदर्शन कारी पहुच रहे हैं, जाप के हो, या फिर आईसा के लोगों यहां आ रहे हैं, लेकिन आप पुलिस की बंदोबस्ती देख सकते हैं, कितनी जादा संख्या में यहां पर पुलिस बल मौझूद है, ताकि जो प्रदर्शन कारी है, वो पुलिस का इंतिजाम है, लेकिन पूरे इस शहर में किस तरह से पुलिस विवस्था की गई है, सडकों पर ठीक तरीके से आवाजाही हो सके वाहनों की, इसको लेकर भी कोई तयारी? ये देखें, तयारी की पूरी है, क्योंकि जैसे मैंने बताया, ट्रेड यूनियन्स की हरताल है, तो बैंक से वाहों पर तो इसका असर पड़ेगा ही, और असर तमाम बैंक बंद रहेंगे, एटियंस तो भी पैसों की किल्लत हो सकती है, लेकिन जो प्रदर्शन कारी है, खा उन्हों ने इस बंद को समर्थन दिया है, और ऐसा माना जा रहा है कि दिन का करीक तक्रीबन 11-12 बजे शहरों में भी ये लोग निकलेंगे प्रदर्शन कारी, और कुछ न कुछ करने की जरूर इनकी कोशिश होगी, लेकिन पुलिस ने अपने तोर पर पूरी तैयारी की ठीके रोहिता, आपके पास लोटेंगे, बनोगिया लोईवाल हमाई समवाता हमें जानकारी दे रहीं थी कौलकता से, बनोगिया आप बतारीं थी किस तरह से सबसे रादा बंद का असर बंगार के अलग-अलग लागों पे दिखाई दे रहा है, लेकिन ममता बैंजी की तर मनोगिया आप से मेरा सवाल ये था कि किस तरह से बंद का असर पश्चिम मंगाल में दिख रहा है? जी जी एक और बड़ी बड़ी दिल्चस बात है ये कि सत्ता में आने के पहले तक मुखेवंदरी ममता बनर जी ने हमेशा बंद और स्ट्राइक की है लेकिन सत्ता में आने के बाद ये फैसला ले लिया गया कि किसी भी हाल बंद या किसी भी स्ट्राइक का समरता नहीं किया रही है कुछ CPM के आला नेता है जगा जगा पर है ट्रेड यूनियन की ये मांग है मुखी मंतरी महम्ता बनर्ची ने तो कह दिया है कि किसी भी सरकारी समान को नुकसान पहुचाने से अक्शन लिया जाएगा समर्तन नहीं कर रहे हैं लेकिन कॉस के साथ है क्या मतलब है इसका ताहुचान जाता है कि chegou कि निकिहान भा सम्रान पहुचान टिरॉचान एंटि किवागा ख़या ब्स फ़े ओढ़ा थ्रची अब्स हाँ अधिज दूसरी और अगर आधिकर आज आम जंता को परिशानी हो रही है उसके लिए जिम्मधार कौना आम जंता का कुछ परिशानी है नहीं आम जंता का परिशानी 365 days हो रहा है 365 days हो रहा है cost of living price rise no employment highest unemployment the people's परिशानी हर रोज हो रहा है उसी देशाल आप सक्ता में थे बंगाल में और फिर भी 365 days के साट के लिए एक दिन का स्ट्राइक वहां पर भी काम नहीं हो रहा है और बाकी सारी इलाकों में यहीं बड़ी दिल्जस्ट बाद है राज्रीदी की है ट्रेनों में जबर करने वाले यात्री भी कम है सड़कों पर लोग भी कम है और अधिक तर लोग इस समय फिलहाल कोल का था कि सड़कों से ज्यादा जो आम दिन पर दिखते हैं उससे कम है